आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे आपके लिए रिवैल्यूएशन के बारे में। आप जानते हैं कि रिवैल्यूएशन एक ऑप्शन है जो कि इग्नू प्रोवाइड करवाता है उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो कि अपना थ्योरी एग्ज़ाम तो देते हैं, लेकिन अपने जो नंबर उनके आते हैं, जो रिज़ल्ट उनका आता है, उससे वो सेटिस्फाई नहीं होते। उनको लगता है कि उनके ज़्यादा मार्क्स आने चाहिए थे, तो उनके लिए एक ऑप्शन इग्नू ने जो दिया है वो है रिवैल्यूएशन का। लेकिन रिवैल्यूएशन में आप जानते हैं कि फ़ीस भी थोड़ी सी ज़्यादा होती है। तो आज की वीडियो में हम इसी के ऊपर जानेंगे कि रिवैल्यूएशन करवाना एक गुड ऑप्शन है या फिर नहीं। आप जो दिसंबर 2022 का एग्ज़ाम है जिसका आपका रिज़ल्ट अभी आया ही होगा, तो उसमें आपका अगर कोई ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आपके कम मार्क्स आए हैं, तो आप उसके लिए क्या-क्या कर सकते हैं, क्या-क्या ऑप्शन आपके पास हैं अगर आप उस सब्जेक्ट के मार्क्स को इंक्रीज़ करवाना चाहते हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप इग्नू के स्टूडेंट हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए। तो आप सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं। आपका किसी भी सब्जेक्ट का एग्जाम आता का रिजल्ट आता है तो उसमें दो कंडीशंस हो सकती हैं, या तो आप उस सब्जेक्ट में पास हो जाएंगे या फिर उस सब्जेक्ट में आप फेल हो जाएंगे। ठीक, तो अगर आप उस सब्जेक्ट में फेल हो गए तब आपके पास दो ऑप्शन आते हैं, दो ऑप्शन बचते हैं जिनसे आप अपने मार्क्स इंक्रीज करवा सकते हैं और उस सब्जेक्ट में पास हो सकते हैं अच्छे मार्क्स से। या तो आप क्या करें कि उसके लिए रिवैल्यूएशन भर दें। रिवैल्यूएशन जो होता है उससे मार्क्स इंक्रीज होते हैं। तो आप जितने भी स्टूडेंट हैं जो भी रिवैल्यूएशन भरते हैं उनमें ज़्यादातर स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनके मार्क्स इंक्रीज होते हैं। कितने मार्क्स इंक्रीज होंगे ये डिपेंड करेगा कि आपने कितने नंबर का जो है पेपर किया था। अगर आपका 100 नंबर का पेपर था, आप जानते हैं आपने खुद क्वेश्चन अपना पेपर किया है, क्वेश्चन पेपर उसके बाद देखा भी होगा कि ये, ये मैंने आंसर्स जो है वो सही किए हैं, तो आपके पास एक नॉलेज होगी, एक आइडिया होगा कि 100 में से 70 मार्क्स मेरे आने चाहिए थे। अगर आपको 100 में से 20 ही मार्क्स मिले तो आप जानते हैं कि आपको कम मार्क्स मिले थे, आप रिवैल्यूएशन करवाइए और आपके मार्क्स इंक्रीज हो जाएंगे। लेकिन अगर आपका जो सब्जेक्ट है उसमें आपको कोई कॉन्फिडेंस नहीं है कि आपका 100 नंबर का पेपर था और आपने 40 नंबर का ही पेपर किया था, उसमें से अगर आपको 35 से 36 मार्क्स आ गए तो फिर रिवैल्यूएशन करवाने का इतना ज़्यादा फ़ायदा नहीं है, क्योंकि 40 तो आप खुद ही अपने मार्क्स को एक्सपेक्ट कर रहे थे, तो उससे ज़्यादा कितने मार्क्स आपके इंक्रीज हो जाएंगे। तो आप रिवैल्यूएशन करवा सकते हैं तब भी सब्जेक्ट का, लेकिन ये आपको खुद से देखना होगा कि आपके कितने मार्क्स जो हैं वो इंक्रीज हो सकते हैं और कितना इसमें फ़ायदा है, क्या आपने जो पेपर किया था वो अच्छा किया था या नहीं, ये देखकर आप रिवैल्यूएशन करवा सकते हैं।
दूसरा इसमें ऑप्शन ये है कि आप इसका दोबारा एग्ज़ाम दे दें। अगर आप किसी सब्जेक्ट में फेल हुए हैं तो एक ऑप्शन तो ये है कि आप उसका रिवैल्यूएशन करवा दें, या दूसरा ऑप्शन ये है कि आप छः महीने बाद जो एग्ज़ाम होंगे उनमें आप एग्ज़ाम दे दीजिए और एग्ज़ाम में पास हो जाइए। एक कंडीशन ये भी होती है कि आप किसी सब्जेक्ट में फेल नहीं हुए लेकिन बॉर्डर लाइन से पास हो गए। मान लीजिए कि 100 नंबर का पेपर है, आपको 40 नंबर चाहिए थे पास होने के लिए और आपके आए 41 मार्क्स, 42 मार्क्स, 43 या 44 मार्क्स। अब ऐसे केस में आप दोबारा भी एग्ज़ाम उस सब्जेक्ट का नहीं दे सकते क्योंकि आप उस सब्जेक्ट में पास हो गए हैं और एक बार आप किस सब्जेक्ट में पास हो गए तो आप उसका दोबारा एग्ज़ाम नहीं दे सकते। लेकिन आपके इतने कम मार्क्स हैं कि आपका जो है उससे ओवरऑल परसेंटेज जो है वो कम हो जाएगा, तो आप उसमें रिवैल्यूएशन करवा सकते हैं। रिवैल्यूएशन ही एकमात्र ऑप्शन है आपके पास, ओनली ऑप्शन है जिससे आप अपने मार्क्स जो है वो इंक्रीज करवा सकते हैं। लेकिन जैसा कि मैंने बताया, रिवैल्यूएशन में भी आपके मार्क्स तब इंक्रीज होते हैं जब आप पहले से ये जानते हो कि हाँ मेरा पेपर जो है वो अच्छा गया था और उसमें ज़्यादा मार्क्स मुझे आने चाहिए। अगर आपने पेपर में कुछ लिखा ही नहीं है तो आपको रिवैल्यूएशन से भी मार्क्स इंक्रीज आपके नहीं होंगे। रिवैल्यूएशन जो होता है एक अच्छा ऑप्शन है आपके पास, अगर आपका जो एग्ज़ाम है उसमें आपको कम मार्क्स मिले हैं जबकि आपने अच्छा एग्ज़ाम दिया था, तो उसके लिए रिवैल्यूएशन एक बहुत अच्छा ऑप्शन है आपके पास। रिवैल्यूएशन करवा के स्टूडेंट्स जो है वो 15 से 20 मार्क्स भी अपने इंक्रीज करवा देते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो और आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए।